आज दूसरे दौर की वोटिंग चल रही है। तीस सीटों पर आज वोट डाले जा रहे हैं और सुबह से ही मतदाताओं की लंबी लंबी कतारें दिखाई दे रही हैं मतदान केंद्रों पर। शुभेंदु अधिकारी जो ममता बनर्जी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं बीजेपी से, वो सुबह ही सुबह निकले वोट डालने के लिए। और डेबरा में जहां कल बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष और मौजूदा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का रोड शो भी हुआ दो दिन पहले, वहां दो I P S आमने सामने भी हैं। वहां से टकराव की खबरें हैं, तनाव की खबरें हैं, जहां टी एम सी ने बीजेपी उम्मीदवार पर पैसे बांटने का आरोप लगाया है। ये तस्वीरें आप इस समय टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। पश्चिम मिदनापुर के डेबरा में तनाव हुआ है, जहां तृणमूल और बीजेपी एक दूसरे पर चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश का आरोप लगा रहे हैं। ये तस्वीरें आप इस वक्त टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं। नंदीग्राम में ममता और शुभेंदु की फाइट है, तो डेबरा में दो पूर्व I P S एक दूसरे के आमने सामने हैं। भारती घोष बीजेपी से चुनाव लड़ रही हैं, टी एम सी से हुमायूं कबीर किस्मत आजमा रहे हैं। दोनों सी I D में एक दूसरे के साथ मिलकर अपराधियों के खिलाफ लड़ाई लड़ चुके हैं और अब राजनीति में आने के बाद एक दूसरे के सामने चुनाव लड़ रहे हैं। भारती घोष दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी से लोकसभा चुनाव भी लड़ चुकी हैं। हुमायूं कबीर पहली बार राजनीति में कदम रख रहे हैं। और हमारे सहयोगी सूर्याग्नि रॉय इस वक्त डेबरा से लाइव हमारे साथ आ गए हैं। इसी पर और जानकारी लेकर बताइए क्या चल रहा है वहां पर।
देखिए, देवरा में सुबह से ही एकदम हाई प्रोफाइल हाई टेंशन एक इलेक्शन हो रहा है। अभी अभी कुछ देर पहले फिर से देवरा की बीजेपी की उम्मीदवार देवरा की बीजेपी की उम्मीदवार भारती घोष ने हमसे बात की भारती घोष ने हमसे बात की और उन्होंने दावा किया कि उनके पोलिंग एजेंट के साथ भी मारपीट हुआ है। आ, सुबह हमने देखा कि देवरा के इस्लामपुर इलाके में जब वो गई थी वहां पर आ, आ, उन्होंने दावा किया कि बूथ के सौ मीटर के अंदर बहुत सारे लोग थे, बाहर से लोग थे जो इंटिमिडेट करने की कोशिश कर रहे थे वोटर्स को। सी आर पी एफ के साथ उन्होंने बात की और उसी के बाद उन लोकल से भी हम लोगों ने बात की। उनका दावा है कि वो लोग वहीं के वोटर्स हैं, उन्होंने वोटर I D card भी दिखाया हमको। वो कह रहे हैं कि भारती घोष आ रही थी और लोगों को इंस्टिगेट कर रही थी। तो आरोप प्रत्यारोप ऐसा ही सुबह से लगा रहा है। हाई प्रोफाइल बहुत सीट है, बीजेपी के समर्थक जो है वो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि भारती घोष के साथ नाइंसाफी भी हुई है, ऐसा ही दावा कर रहे हैं। पुलिस की अगर हम दिखाएं एक बार, ये भारती घोष अभी यहां से निकली है, बहुत ही ज्यादा पूरा एकदम अगर हम कहें कि बहुत बहुत ज्यादा यहाँ पे पुलिस मुतायम हो चुका है। पुलिस कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहती। हमने देखा था जब एक झड़प उभरने वाली थी वहां पे पुलिस और सेंट्रल फोर्सेस घुस के पूरे दोनों गुटों को उन्होंने साइड कर दिया, एक को एक तरफ दूसरे को दूसरी तरफ करके झमेला जो है उसको रोक दिया। Back to you.
ये पैसे बांटने का क्या मामला है सूर्याग्नि?
देखिए, ये आरोप तो दोनों पक्षों से ही लगते हैं कि बीजेपी और तृणमूल दोनों ही पैसे बांटते हैं। ये लोकल कैंडिडेट्स हो या फिर ममता बनर्जी खुद, वो बार बार ये कहती आ रही है कि पैसे दिए जाते हैं गांव वालों के तरफ से, ऐसे कि सेंट्रल फोर्सेस के द्वारा भी पैसे बांटे जाते हैं, ऐसा भी दावा तृणमूल के बहुत नेताओं ने भी किया है। इस बार चुनाव में हमने देखा है। और अगर हम देवरा के बारे में बात करें तो देवरा में बहुत ही हाई प्रोफाइल ये इलेक्शन हो रहा है। कारण यही है, आज नंदीग्राम का भी चुनाव है। नंदीग्राम बहुत सबसे ज्यादा शायद हाई प्रोफाइल है, लेकिन उसके बाद दादा वर्सेस दीदी ये देवरा में भी हो रहा है। दो पूर्व I P S, जैसे आपने कहा रोहित, के दो पूर्व I P S Humayun Kabir Trinamool की तरफ से और भारती घोष।
थोड़ा सा रोक रहे हैं सूर्याग्नि आपको। प्रकाश जावड़ेकर केंद्रीय मंत्री इस वक्त मीडिया से बात कर रहे हैं, आपको सुनवाते हैं क्या बोल रहे हैं।
जिस दिन राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी दिए जाते हैं। तो ये एक बहुत हमें खुशी है कि देश के सभी भागों से फिल्मकार, अभिनेता, अभिनेत्री, गायक, संगीतकार, सभी लोगों को समय समय पे दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला है। आज इस साल का ये दादा साहब फाल्के अवार्ड महान नायक रजनीकांत को घोषित करते हुए हमें बड़ी खुशी है। India every year gives Dada Saheb Phalke award for a film personality. This year this selection is made by juries. This year's jury consisted of Asha Bhosle, Mohanlal, Vishwajit Chatterjee, Shankar Mahadevan and Subhash Ghai. और पांचों जूरीज ने बैठक करके एक राय से महान नायक रजनीकांत को दादा साहब फाल्के अवार्ड देने की सिफारिश की और इसलिए उनके नाम का ये पुरस्कार घोषित हो रहा है। रजनीकांत पचास साल से सूरज के तरह सिने सृष्टि में चमक रहे, अपनी प्रतिभा, लगन और मेहनत से उन्होंने ये स्थान लोगों के दिल में जमा लिया है। ये उनका सही गौरव है। दादा साहब फाल्के अवार्ड इसलिए महत्वपूर्ण है कि दादा साहब फाल्के ने पहला भारतीय सिनेमा उन्नीस सौ तेरह में, एक सौ आठ साल पहले, राजा हरिश्चंद्र बनाया था। तो उस राजा हरिश्चंद्र सिनेमा के बाद ये पहले चित्रपट महर्षि कहले कहलाने लगे और दादा साहब फाल्के के मृत्यु के पश्चात ये अवार्ड उनके नाम से रखा गया और आज तक पचास बार ये अवार्ड दिया गया है, पचास साल दिया गया है। इस साल ये इक्यावनवा साल है और रजनीकांत के चयन पर निश्चित मुझे देश भर में खुशी आएगी, ये मुझे पक्का विश्वास है। So we are happy to announce Rajinikanth's name as suggested by juries for Dada Saheb Phalke Award, because Dada Saheb Phalke was the founder of Indian film industry. one hundred eight years ago, he created first Indian film titled Raja Harishchandra. And since then, there is always growth, horizontal and vertical, of Indian cinema. Now India cinema, Indian cinema has made impressions throughout the world, and it will become world cinema. It has already become world cinema, and Indian cinema's fans are spread over all the globe, and it will continuously increase. So ये सब फिल्म दुनिया के लिए और सबके लिए ये खुशी की खबर है।
वो जो सेनापति थे कभी ममता बनर्जी के, सिपहसालार थे ममता बनर्जी के, और आज ममता बनर्जी के खिलाफ ही वो चुनाव मैदान में उतर चुके हैं। दादा वर्सेस दीदी नंदीग्राम की इस सीट पर हो रहा है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं टेलीविजन स्क्रीन पर, एक साथ नंदीग्राम का संग्राम और साथ ही डेबरा का हाल, जहां पर टी एम सी और बी जे पी में चुनावी जंग के साथ साथ यहां आमने सामने की जंग भी एक तरीके से हो गई। टी एम सी का आरोप बी जे पी पर कि उनके कार्यकर्ता, उनके नेता पैसा बांट रहे हैं चुनाव में। लगातार इसी तरीके का आरोप बी जे पी भी तृणमूल कांग्रेस पर लगाती रही है। बंगाल की तीस सीटों पर आज वोटिंग चल रही है। तीन सौ पैंतालीस उम्मीदवार इन सीटों पर मैदान में हैं, लेकिन नजर सबकी नंदीग्राम सीट पर, जहां ममता बनर्जी वर्सेस शुभेंदु अधिकारी सबसे हाई प्रोफाइल मुकाबला बंगाल के चुनाव का हो रहा है। और साढ़े नौ बजे तक मतदान की स्थिति क्या है आपको बता देते हैं। बांकुरा में सोलह दशमलव शून्य पांच फीसदी, पश्चिम मिदनापुर में सत्रह दशमलव तीन तीन फीसदी मतदान हो चुका है। पूर्व मिदनापुर में लगभग सत्रह फीसदी मतदान, कुल मतदान पौने सोलह प्रतिशत हुआ है। दक्षिण चौबीस परगना में आठ दशमलव छह नौ फीसदी मतदान, यानी कि बाकी जगहों से आधी रफ्तार दक्षिण चौबीस परगना में वोटिंग की चल रही है। ये दूसरे चरण के मतदान की साढ़े नौ बजे तक की तस्वीर है। आपको बता दें लंबी लंबी लाइनें पश्चिम बंगाल में मतदान केंद्रों पर आज भी लगी हुई हैं। लोगों में उत्साह देखने लायक है। पूर्व क्रिकेटर अशोक डिंडा दो दिन पहले जिनके काफिले पर हमला हो गया था, उनकी किस्मत का फैसला भी आज के ही चरण में होना है। मोयना विधानसभा से अशोक डिंडा चुनाव मैदान में है। टी एम सी से मौजूदा विधायक संग्राम कुमार दोलुई और कांग्रेस से मानिक भौमिक उनके सामने है। ऐसे में मुकाबला तिकोना इस इलाके से माना जा रहा है। हालांकि दो हज़ार सोलह के चुनाव में संग्राम और भौमिक के बीच में ही असली मुकाबला हुआ था। चांदीपुर में अभिनेत्री सोहम वो चुनाव मैदान में है। सोहम चक्रवर्ती टी एम सी से किस्मत आजमा रही हैं। और ममता बनर्जी वोट डालने के लिए अपने घर से निकलने वाली है। इंद्रजीत कुंडू हमारे सहयोगी इस वक्त मौजूद है उनके घर के बाहर, और साथ ही नंदीग्राम में जहां ममता बनर्जी किस्मत आजमा रही हैं अपने चुनाव मैदान से इस बार, वहां अनुपम मिश्र हमारे सहयोगी इस वक्त लाइव आ गए हैं। इंद्रजीत कुंडू, दिखाइए जरा तस्वीर और बताइए क्या रिपोर्ट आपके पास आ रही है।
जी हाँ रोहित, हम लोग इस वक्त रेयापारा में हैं। यहीं पे ममता बनर्जी ने भाड़े पे अपना घर लिया है और पिछले कुछ दिनों से ममता बनर्जी यहीं पे काम कर रही है। आप देख सकते हैं ये उनका घर है और बाहर जो नीली गाड़ी है वो आ, बिल्कुल तैयार है और हमें कहा गया है कि कुछ देर में ममता बनर्जी निकल सकती है। सुबह सात बजे से हम लोग यहाँ पे हैं और ममता बनर्जी घर के अंदर से ही पूरी जो प्रक्रिया है उसको मॉनिटर कर रही थी और अब कहा गया है कि ममता बनर्जी खुद निकलेंगी और ऐसा हो सकता है कि कुछ जगहों पे वो जाएं और देखें किस तरह के चुनाव का जो प्रोसेस है वो चल रहा है, क्योंकि तृणमूल सुबह से बहुत सारा ऐसे कंप्लेंट डाल चुका है कि बहुत सारे जगहों में ई वी एम्स काम नहीं कर रहे हैं। जो बी जे पी के समर्थक हैं वो तृणमूल के सपोर्टर्स को, उनके वोटर्स को धमका रहे हैं, डरा रहे हैं। इस तरह की जो कंप्लेंट्स है वो सुबह से तृणमूल कांग्रेस कर रही है। हालांकि बी जे पी की ओर से उस तरह का कंप्लेंट नहीं देखने को मिला है, क्योंकि शुभेंदु अधिकारी जब सुबह निकले थे उन्होंने अपना वोट डाला। शुभेंदु अधिकारी नंदीग्राम का वोटर बन चुके हैं। नंदीग्राम ने बूथ नंबर छिहत्तर ने आज उन्होंने अपना वोट डाला। उन्होंने कहा कि जिस तरह का सिक्योरिटी का पुख्ता इंतजाम किया गया है उससे वो संतुष्ट है। लेकिन तृणमूल कांग्रेस की ओर से बार बार ये कहा जा रहा है कि बहुत सारे जगह में जो सेंट्रल फोर्स है, केंद्रीय सुरक्षा बल, वो वोटरों को इंटिमिडेट करने की कोशिश कर रहे हैं, डरा रहे हैं और धमका रहे हैं। और शायद वही कारण है कि कुछ देर में ममता बनर्जी, हम देख पा रहे हैं सिक्योरिटी का जो तामझाम है, और कुछ देर में निकलेंगी और उसके बाद कुछ अंदरूनी जो जगह है नंदीग्राम में, जैसे सोनाचूड़ा, बिरुलिया हो सकता है, वो सब जगह पे वो जाए और खुद एक बार देख ले कि किस तरह का जो चुनाव इस वक्त मतदान जो है वो किस तरह से चल रहा है। रोहित।
जी, तस्वीरें दिखा रहे हैं, ममता बनर्जी निकलने वाली हैं घर से किसी भी वक्त। नीली कार दिखा रहे हैं इंद्रजीत कुंडू कि उनके घर के बाहर तैयार खड़ी है। और रेयापारा में ये वो जगह है जहां ममता बनर्जी ने कुछ समय पहले घर लिया है। और दूसरी तरफ नंदीग्राम पोलिंग बूथ, अनुपम मिश्र हमारे सहयोगी वहां पर मौजूद हैं, जहां ममता बनर्जी और शुभेंदु अधिकारी आमने सामने हैं। शुभेंदु तो सुबह सुबह वोट डाल गए अनुपम, ममता जी ने बड़ी देर की।
देखिए, ममता बनर्जी नॉर्मली काफी देर से निकलती हैं, उनका जो रूटीन है देर रात तक चलता है, उसके बाद सुबह देर से निकलती है। यहाँ की वोटर नहीं है, भवानीपुर की वोटर हैं, तो अभी वो निकलेंगी, किस तरह से प्रक्रिया हो रही है वो देखेंगे, क्योंकि सुबह से ही आरोप लग रहे हैं टी एम सी की ओर से, तो कई जगह बूथों पर बी जे पी ने कैप्चर कर लिया है, पोलिंग एजेंट को डराने धमकाने की कोशिश हो रही है। इस बीच में आपको जो बूथ है वो भी दिखाता चलूं, पीछे किस तरह से लाइन है। और आपको बता दूं, हिंसा की जो खबरें हैं, तीस जो सीटों पर चुनाव हो रहे हैं, वहां पर केशपुर जो है पश्चिम मिदनापुर में, केशपुर में कल रात एक टी एम सी कार्यकर्ता की मौत हुई है और वो इलाका थोड़ा तनावपूर्ण बना हुआ है। और चंडीपुर जहां पर अभिनेता शोभन टी एम सी के उम्मीदवार हैं, वहां पर भी तनाव बना हुआ है। बम चलने की खबरें हैं लेकिन अभी तक पुख्ता नहीं है। वहां पर टी एम सी का आरोप है कि वोटर्स को डराया धमकाया जा रहा है। नंदीग्राम जिस वक्त इस वक्त जहां हम मौजूद हैं, और यही वो बूथ है जहां पर शुभेंदु अधिकारी ने सुबह सुबह अपना वोट डाला है, छिहत्तर नंबर बूथ। और नंदीग्राम की अगर मैं बात करूं तो नंदीग्राम में कई तरह के आरोप टी एम सी की ओर से लगाए गए हैं कि यहां पर कई बूथों में बूथ कैप्चरिंग की कोशिश बी जे पी की ओर से हुई है, सेंट्रल फोर्सेज उनको मदद कर रही हैं, वोटर्स को डरा रही हैं, धमका रही हैं।
जी
लेकिन अभी तक जो बड़ी हिंसा की घटना की खबरें हैं, जैसा कि प्रथम चरण में भी हमने देखा कि हिंसा की बड़ी खबरें नहीं आई, अभी तक दस बज चुके हैं, तीन घंटे का समय हो चुका है, हिंसा की झड़प की बहुत बड़ी खबर।
हम्म चलिए अनुपम वापस आते हैं आपके पास। पश्चिम बंगाल का चुनाव जहां तीस सीटों पर वोटिंग चल रही है, दूसरे चरण में उनतालीस सीटें असम की जहां वोटिंग चल रही है। बंगाल में साढ़े तीन घंटे हो चुके हैं वोटिंग को और इस बीच तृणमूल कांग्रेस ने ई वी एम को लेकर दर्जनों शिकायतें कर डाली हैं। इसका पूरा चार्ट बनाकर चुनाव आयोग को भेजा गया है। कुछ शिकायतें ऐसी भी की गई हैं कि जिस नंबर की ई वी एम आनी थी वो नहीं आई, उसकी जगह दूसरी ई वी एम भेजी गई है। इस तरह की दर्जनों शिकायतें टी एम सी ने सुबह से ही चुनाव आयोग को भेज दी हैं। ईस्ट मिदनापुर बांकुरा में ई वी एम में गड़बड़ी की शिकायत तृणमूल कांग्रेस की तरफ से की गई है। पहले दौर में भी आपको बता दें तृणमूल कांग्रेस की शिकायत थी, एक बूथ पर टी एम सी का बटन दबाओ तो बी जे पी को वोट जा रहा है। यह शिकायत चुनाव आयोग के पास तृणमूल कांग्रेस ने दर्ज कराई थी और आज भी पहले साढ़े तीन घंटे में ही एक के बाद एक लगातार कई शिकायतें ई वी एम को लेकर तृणमूल कांग्रेस दर्ज करा चुकी है। टी एम सी ने दर्जनों शिकायतों का पूरा चार्ट बनाया है और वो ये चार्ट लेकर चुनाव आयोग के दरवाजे पहुंची है, ये कहते हुए कि ई वी एम में गड़बड़ियां हैं। ईस्ट मिदनापुर बांकुरा में ई वी एम में गड़बड़ी की शिकायत चुनाव आयोग तक टी एम सी लेकर गई है। देखने की बात होगी कि चुनाव आयोग का रुख इन तमाम शिकायतों पर क्या रहता है। हालांकि आपको बता दें पहले दौर में जब तृणमूल कांग्रेस ने ई वी एम में गड़बड़ी का आरोप लगाया था तो बी जे पी का सीधा पलटवार था कि चुनाव हारते देखकर अब तृणमूल कांग्रेस ई वी एम का बहाना गढ़ रही है। क्या आज एक बार फिर बयानबाजी की स्थिति वही होगी जो पहले दौर में रही है? क्योंकि तृणमूल कांग्रेस ने आज पूरा बाकायदे गड़बड़ियों का चार्ट बनाया, दर्जनों शिकायतें हैं और वो चार्ट बनाकर चुनाव आयोग के पास तृणमूल कांग्रेस शिकायत लेकर गई है। प्रभु जी, एक कमेंट जल्दी से आपका ई वी एम को लेकर।
ये शिकायतें तो होती रहती हैं, जब चुनाव होते हैं हर पार्टी कोशिश करती है कि हम हार रहे हैं जीत रहे हैं, अपना ठीका किसी और के ऊपर छोड़ देना चाहिए। ये कोई नई बात नहीं है कि ई वी एम के ऊपर शिकायत, जब से ई वी एम आई है ये भी समझ में नहीं आता कि ई वी एम के आने के बाद इतनी देर क्यों लगती है चुनाव में आने में, दूसरा विषय है। परंतु ये राजनीति है, इसमें अपने आप को वर्करों को और बाकियों के ऊपर एक साइकोलॉजिकल प्रेशर बनाना बी जे पी के ऊपर कि आपने अगर कुछ गड़बड़ करनी है, हम पहले से शिकायतें कर रहे हैं, तो ये एक पार्ट ऑफ the strategy है कि एक दूसरे के ऊपर आक्षेप लगाना। इसमें यह है कि क्यों इलेक्शन कमीशन ने एक मैकेनिज्म डेवलप नहीं किया कि वो तुरंत ही उसी वहाँ पर स्पॉट के अंदर उसका डिनाइल करें, उसको बताया कि ये सब गलत है, दोनों पार्टियां जो भी बोल रही हैं। इलेक्शन कमीशन भी इसमें कॉन्ट्रीब्यूटरी फैक्टर है, वो कभी भी किसी चीज़ के ऊपर इंस्टेंट रिएक्शन नहीं देता, जबकि टेक्नोलॉजी उनके पास है। तो ये राजनीतिक खेल होता है, इसमें कोई नई बात नहीं है। टी एम सी वाले भी करेंगे, बी जे पी वाले भी करेंगे, सारे करेंगे, एक दूसरे के ऊपर प्रेशर बनाने के लिए और अपने वर्करों का मनोबल बढ़ाने के लिए।
आपको आपको लगता है कि ये पॉलिटिकल पोस्चरिंग काम आती है, खासतौर पर जब सामने वाली पार्टी उस चीज का इस्तेमाल कर रही हो ये कहते हुए कि आप हार रहे हैं, इसलिए आप बार बार ई वी एम को दोष देते हैं?
नहीं, ये तो होता ही है हारने वाले की। जब जब आप, मैं वही कहा ना पॉस्चरिंग, इसलिए आपने ठीक कहा कि पॉस्चरिंग इसलिए की जाती है कि वर्करों को कैसे आप फील्ड में रखें।
हम्म
अगर आप जब तक अपने वर्करों का हौसला नहीं बढ़ाएंगे दोनों तरफ से, तब तक आप चुनाव के अंदर शाम के छः बजे तक टिक नहीं सकते। इतनी लंबा इलेक्शन चलता है, उसके अंदर वर्करों को ला करके खड़ा करना, उनका मनोबल बढ़ाए रखना, तो दोनों पार्टियों के नेता एक स्ट्रेटजी बनाकर टॉकिंग पॉइंट जिसको हम बोलते हैं, हर बूथ लेवल के अंदर बी जे पी के लोग रात को जब समीक्षा होती है तो समीक्षा के अंदर सुबह क्या टॉकिंग पॉइंट होंगे ये बूथ इंचार्जेस को दिए जाते हैं।
हम्म हम्म
बी जे पी के तो पुराने ज़माने से चल रहा है, सिक्सटी सेवन से जब जनसंघ था तब से मैं देखता आ रहा हूँ, टॉकिंग पॉइंट्स एक दिन पहले दे दिए जाते हैं। टी एम सी के लोग अपने इलेक्शन के तरीके से लड़ रहे हैं तो उन्होंने भी टॉकिंग पॉइंट्स दे दिए, क्योंकि यहाँ पर हिंसा का माहौल इतना ज़्यादा है, जितना एग्रेशन होगा, टैक्टिक्स कम काम कर रही हैं आजकल। स्ट्रैटेजी क्या है कि कैसे बूथ को कॉन्टैक्ट करना है वो सब भूल जाइए आप। अब ये है कि कैसे हमने वर्कर को एक दूसरे के डिमोरलाइज करना है, वोटर एक दूसरे को वोटर बूथ पर नहीं आने देना है, ये स्ट्रैटेजी रहती है।
हम्म
चुनाव जीतने का माध्यम ये नहीं कि वोटर सबसे ज़्यादा लेकर के आओ, ये है कि दूसरी पार्टी के वोटर कितने कम हैं, उसके अंदर भी रीच जीत है आजकल डिपेंड करती है।
और इस खींचातानी में भले ही चुनाव आयोग जैसी संस्था की इज्जत, उसकी विश्वसनीयता दांव पे लग जाए। मैं इस पर आपसे कमेंट लूंगा। उसके पहले इंद्रजीत कुंडू आ गए हमारे साथ। हम आपको सीधे ले चल रहे हैं रेयापारा, जहां पर ममता बनर्जी का घर है इस समय, और ममता बनर्जी माना जा रहा है कि अब से किसी भी समय वोट डालने के लिए निकल सकती हैं, वो बाहर जा सकती हैं। वोटिंग बूथ जहां जहां आज वोटिंग चल रही है वहां का हाल देखने के लिए जा सकती हैं। इंद्रजीत, बताइए क्या खबर आपके पास आ रही?
जी हाँ बिल्कुल, जिस तरह का तामझाम यहाँ पे दिखने को मिल रहा है, किसी भी वक्त ममता बनर्जी निकल सकती है। हालांकि वो उनका वोट यहाँ पे नहीं है, वो कोलकाता में भवानीपुर के क्षेत्र से अपना वोट डालती है, लेकिन वो उम्मीदवार जरूर यहाँ के हैं और यही कारण है।
हम्म
एक बार मैं कहूंगा कैमरा पर्सन को जूम करके वो घर दिखाए। यही इसी घर में ममता बनर्जी पिछले कुछ दिनों से रह रही है किराए पे और पूरा बंदोबस्त किया गया। आप देख सकते हैं किस तरह का बैरिकेडिंग है। उसके साथ साथ वो जो नीली गाड़ी है उसी गाड़ी में ममता बनर्जी व्हील चेयर में सामने की सीट में बैठती हैं। और पिछले कुछ दिनों में मैंने हमने देखा कि जब अपना कैंपेनिंग उन्होंने खत्म किया दो दिन पहले, उसके बाद कैंपेनिंग खत्म करते हुए ही वो चली गई थी बलरामपुर, इंटीरियर विलेज है, वहां पे गाड़ी से उतर के उनको व्हील चेयर पे अंदर ले ले जाया गया था। और आपको जो रास्ता है गांव का वो आपको दिखा दे, छह फीट का इस तरह का रास्ता है जो कंक्रीट का बना हुआ है और इसी रास्ते इसी तरह के रास्ते के अंदर उनको ले जाया गया था व्हील चेयर पे, जहां वो अपने जो कर्मियां हैं, पार्टी कर्मी हैं तृणमूल के, उनसे मिलने गई थी, क्योंकि उनके पास ये खबर आया था कि बीजेपी के जो समर्थक हैं वो तृणमूल के पार्टी वर्कर्स को धमकी दे रहे थे उस एरिया में। वहां पे वो गए, लेकिन उनके खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने। और आज सुबह से जिस तरह से आप लोग बात कर रहे थे, बहुत सारे ऐसे कंप्लेंट्स तृणमूल की ओर से आया है। ये लग रहा है कि तृणमूल का एक स्ट्रैटेजी बन गया है, क्योंकि पहले चरण के चुनाव में भी हमने देखा था कि सुबह से तृणमूल पूरा दिन इलेक्शन कमीशन पर दबाव बनाने की कोशिश कर रही है, कहते हुए कि कहीं पे ईवीएम फंक्शन ठीक से नहीं कर रही है, तो कहीं पे सेंट्रल फोर्स लोगों को डराने की कोशिश कर रही है। इस तरह का जो एलिगेशन है वो तृणमूल कांग्रेस लगातार कर रही है और ये भी जताने की कोशिश कर रही है कि चुनाव कमीशन जो है, इलेक्शन कमीशन, उसको भी अलर्ट रहने की बहुत जरूरी है, जरूरत है। हालांकि आज सुबह तक अभी जितना भी वोट हुआ है दो तीन घंटे में छुटपुट घटनाएं जरूर हुई हैं, लेकिन कोई बड़ा लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन अभी तक नहीं दिखा है। नंदीग्राम की अगर हम बात करें तो नंदीग्राम जिस इलाके में आता है, हल्दिया और तमलुक सब डिवीजन में, उसमें प्रोहिबिटरी ऑर्डर सेक्शन एक सौ चौवालीस के तहत सी आर पी सी लगा दिया गया है। आज जारी है, वो कल तक जारी रहेगा।
हम्म
उसके साथ साथ बाईस कंपनी सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्स है, बाईस क्विक रिस्पॉन्स टीम है, तीन ऑब्जर्वर है, दस सेक्टर ऑफिसर्स है और तीन सौ पचपन सेंसिटिव बूथ्स है, जिनमें से पचहत्तर प्रतिशत बूथ्स में वेबकास्टिंग की सुविधा की गई है।
ठीक है।
तो पुख्ता सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया है, लेकिन दोनों ही दल अपने अपने एलिगेशन जरूर लगा रहे हैं।
अमूमन दोनों उम्मीदवार आमने सामने होते हैं तो वोट डालते हुए लोग तस्वीर देखना चाहते हैं, लेकिन अपने दर्शकों को बता दें, ममता बनर्जी दक्षिण कोलकाता में भवानीपुर सीट से उम्मीदवार हैं होती रही हैं अमूमन। इस बार वो नंदीग्राम सीट से चुनाव लड़ रही हैं और जिस सीट पर उनका वोट है वहां छब्बीस अप्रैल को वोट डाला जाना है। तो ममता बनर्जी के वोट डालने की तस्वीर दिखेगी छब्बीस अप्रैल को। लेकिन इस बीच लगातार चर्चा इस बात को लेकर है कि ममता बनर्जी ने बीच चुनाव में विपक्षी दलों के नेताओं को चिट्ठी क्यों लिखी। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर अब से थोड़ी देर पहले जब दादा साहब फाल्के फिल्म पुरस्कार की घोषणा करने आए तब भी उनसे ममता बनर्जी की चिट्ठी को लेकर सवाल पूछा गया। उन्होंने क्या कहा, सुनवाते हैं।
ममता बनर्जी की चिट्ठी एक हताशा का प्रतीक है। वो मन में समझ गई है कि वो हार रही है। केवल खुद नंदीग्राम में नहीं हार रही है, पूरा टी एम सी सत्ता से बेदखल हो रहा है और इसके कारण ये जिनके विरोध में कम्युनिस्ट और कांग्रेस उनके खिलाफ लड़ रहे हैं, उनको भी वो आह्वान कर रही है कि हमारे सबके साथ आओ, एकजुट हो। तो ये सर्वाइवल का उनका पत्र है, बाकी कुछ नहीं।
और इस वक्त खबर आ रही है कि तन्मय घोष बीजेपी के चुनाव एजेंट हैं, उन पर हमला हुआ है। वेस्ट मिदनापुर, पश्चिमी मिदनापुर बीजेपी के चुनाव एजेंट पर हमले का आरोप बीजेपी ने लगाया है। केशपुर के बीजेपी चुनाव एजेंट हैं तन्मय घोष, वो घायल हो गए। आपको बता दें, हमारे सहयोगी इंद्रजीत कुंडू अब से कुछ देर पहले आपको जानकारी दे रहे थे कि केशपुर से खबर आ रही है उनके पास, वहां बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में आपस में झड़प हुई है। और ये जो तस्वीरें इस वक्त आई हैं, गाड़ी की तस्वीरें आप इस वक्त देख सकते हैं। पहले चरण में आपने देखा था शुभेंदु अधिकारी के भाई, वो भी पोलिंग एजेंट थे, उनकी गाड़ी पर हमला किया गया था और तृणमूल कांग्रेस पर आरोप लगाया गया था। आज केशपुर में बीजेपी के चुनाव एजेंट हैं तन्मय घोष, उनकी गाड़ी को निशाना बनाया गया है और उनका आरोप है कि पुलिस ने शिकायत ही दर्ज नहीं की, उनकी सुनवाई नहीं हो रही। वेस्ट मिदनापुर की ये तस्वीरें आ रही है केशपुर की, जहां से बताया जा रहा है कि बीजेपी चुनाव एजेंट है तन्मय घोष, उन पर हमला किया गया, उनकी गाड़ी को निशाना बनाया गया और साथ ही उनका आरोप पुलिस पर भी है कि पुलिस उनकी शिकायत दर्ज नहीं कर रही है। तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। साथ साथ प्रकाश जावड़ेकर ने जो बात कही ममता बनर्जी की चिट्ठी पर, प्रभु जी उस पर आपका एक कमेंट जल्दी से।
देखो, आप तो पहला सवाल है कि उसने चिट्ठी क्यों लिखी, दोनों जुड़े हुए हैं सवाल, क्योंकि रिएक्शन तो आना ही था प्रकाश जावड़ेकर का। आप देखिए, ममता बनर्जी दो हज़ार उन्नीस का जब चुनाव दो हज़ार सोलह में चुनाव जीती तो एक माहौल बना था कि प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट वो हैं।
अपने इश्यू को बड़ा करना, क्योंकि वेस्ट बंगाल केवल ममता बनर्जी के लिए चुनाव का विषय नहीं है, ये सारे देश के लिए सेट करेगा कि देश के अंदर आगे की राजनीति कैसे होने वाली है। तो ममता जो है अपना स्टेक थोड़ा ऊपर कर रही हैं, सारी पार्टी को अपील करके कि डेमोक्रेसी खतरे में है, यहाँ के भद्र लोग जो हैं, इंटेलेक्चुअल लोग जो हैं, वो इस बात को समझें और सारे देश के अंदर एक प्रचार हो कि यहाँ पर जो अटैक हो रहा है, बाहर के लोग आकर के यहाँ पर प्रचार कर रहे हैं। तो ममता बनर्जी इशू को लोकल इशू से उठा करके राष्ट्रीय नेता पर ले जा रही हैं। ये चुनाव केवल टी एम सी और बी जे पी के बीच में नहीं है, ये चुनाव डेमोक्रेसी और ऑटोक्रेसी के बीच में जैसा उनका चार्ज लगता है। तो बाकी नेताओं को, क्योंकि काफ़ी विरोधी नेता वहाँ जा नहीं सके, शरद पवार को जाना था वो बीमार हो गए, तो बाकी बड़े नेता गए भी हैं, शायद उनको इतना प्रोमिनेंस नहीं मिली जितनी उनको मिलनी तो एक्सपेक्ट करते थे। तो मेरे को लगता है कि वहाँ पर केवल ममता ही एक प्रचारक कर रही है सारे इलेक्शन का, जबकि बी जे पी की तरफ से आप देखते हैं कि एक दर्जन से ज़्यादा मंत्री हैं, चीफ मिनिस्टर्स हैं, परंतु तृणमूल के पास एक ही व्यक्ति है जिसका नाम है ममता बनर्जी। वो हर कॉन्स्टिट्यूंसी में ममता बनर्जी के नाम से वोट मानेंगे मानेंगे जा रहे हैं। तो इसलिए ममता बनर्जी अपने आप को एक दूसरे लेवल पर ले गई हैं चिट्ठी लिख करके कि मैं सारे देश के बारे में ज़्यादा चिंतित हूँ कि मेरा हारना एक मेरा हारना नहीं होगा बल्कि डेमोक्रेसी की डिफीट होगी। और प्रकाश जावड़ेकर कहना ज़रूर है कि वो इसलिए लिख रही है क्योंकि वो हार रही हैं। ये कोई जवाब वैसे लॉजिकली तो जवाब नहीं बनता है, उनका बनता है कि डेमोक्रेसी अगर खतरे में है तो उसका जवाब दीजिए। परंतु ममता बनर्जी का जो स्टेप जो है ये एक नेशनल, अगर इस तरह की खबर नहीं बनाती तो नेशनल लेवल के अंदर शायद कवरेज उनको नहीं मिलती।
क्या ये आने वाले दिनों के लिए इस तरह के संकेत के तौर पर नहीं देखा जाएगा कि तृणमूल कांग्रेस के खिलाफ कांग्रेस और लेफ्ट भले मिलकर चुनाव लड़ रहे हो, लेकिन अगर नौबत आ जाती है दो मई के नतीजों में तो ये साथ का न्योता अभी से हो जाए कि बी जे पी को रोकने के लिए आप साथ आइए।
नहीं, दो दो मई के बाद अगर हंग हंग असेंबली बनती है तो आप जो कह रहे हैं वो पॉसिबिलिटी हो सकती है, वो तो एक बन सकती है, पर हंग असेंबली के बारे में भी इम्प्लीकेशंस हैं। परंतु मैं जो कह रहा हूँ कि उसके बात को हटाना कि बाद में हम इकट्ठे हो सकते हैं दो मई के, उसमें लिखा लेटर के अंदर कि let us sit after second May what to do, it can be कि हम सब मिलकर के बैठे कि आगे की लड़ाई क्या करनी है, अगर जीत जाते तब क्या करना है, एक यूनाइटेड फ्रंट बनना है कि नहीं बनना जिसके खिलाफ है। तो ममता बनर्जी ने अपने ऑप्शन खोल दिए हैं, परंतु एक लेवल से उठा करके ले जाना चुनाव को कि ये राज्य का चुनाव नहीं है, दे, देश का फ्यूचर क्या होगा उसके बारे में चुनाव है। इस लड़ाई को बड़ी हाई लेवल पर लेकर के जा रही हैं। इसलिए क्योंकि वहाँ मोदी जी हैं, अमित शाह जी रोज पहुंच जाते हैं, जट्टा पहुंच जाते हैं, वहाँ केवल ममता बनर्जी है। तो chief minister versus rest of the cabinet and prime minister के बीच में उन्होंने इश्यू को थोड़ा बड़ा कर दिया है। एक बात है, इलेक्शन मूवमेंट के अंदर आपने टॉकिंग पॉइंट्स देने हैं जनता के बारे में, अगर वो इस इश्यू को नहीं उठाती, शायद जितने लोगों ने डिस्कस किया नेशनल मीडिया के अंदर फ्रंट पेज पर स्टोरी बनी है, शायद नहीं बनती। हेडलाइन ग्रैबिंग भी तो होनी चाहिए ना, ये भी एक स्ट्रेटजी हो सकती है कि हेडलाइन ग्रैबिंग किस तरह करनी है कि नेशनल इशू को उठाइए, छोटे इशू को मत उठाइए। वायलेंस एक नई बात है कि पहले तीस में चुनाव हुआ, ज़्यादा कुछ वायलेंस नहीं हुई, जो पहले ज़माने में अगर लेकर के चलें पहले जितनी वायलेंस होती थी पिछले तीस सीटों में उतना नहीं हुआ, और आज भी अभी तक जो लग रहा है कि केवल मैं एक हैरान इस बात का हूं कि बीजेपी के लोगों की पिटाई हो रही है।
जी
जैसा आप जानते हैं, हम भी जानते हैं, वहां पर बी एस एफ है, सी आर पी एफ है, I T B P है, और ड्यूरिंग the election police केवल इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट करती है, उनके ऑब्जर्वर को रिपोर्ट करती है। पुलिस वहां एक्शन क्यों नहीं ली? इलेक्शन कमीशन, पहले से कह रहा हूं कि इलेक्शन कमीशन इस वक्त लगता है कि चुपचाप बैठा रहता है कि होते हैं तो जो होता है। एकदम इंस्टेंट रिएक्शन होना चाहिए अगर चुनाव से।
पिछले कुछ दिनों में कुछ अधिकारियों के तबादले और हुए हैं बीच चुनाव में। क्या वो चुनाव आयोग की तरफ से ये संकेत देने की कोशिश थी कि हां अधिकारियों पर नजर है, अगर कहीं गड़बड़ी हो रही है तो हम उस पर भी कार्रवाई कर रहे हैं? संजय जी हमारे साथ आ रहे हैं सी एस डी एस वाले, उनसे भी अभी इस पर बात करेंगे। उसके पहले तस्वीरें दो जो हमारे दर्शक देख रहे हैं, केशपुर पश्चिम मिदनापुर, जहां तन्मय घोष बीजेपी के चुनाव एजेंट, उन पर हमला हुआ है।
मूवमेंट के अंदर आप।
उनका आरोप है कि उनके साथ मारपीट की गई, उनकी गाड़ी में तोड़फोड़ की गई और पुलिस उनकी सुनवाई तक नहीं कर रही है। और दूसरी तरफ डेबरा की तस्वीर है पश्चिम मिदनापुर में, जहां बीजेपी तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता आमने सामने हो गए। तृणमूल का आरोप कि बीजेपी के लोग पैसा बांट रहे थे चुनाव में। और ममता बनर्जी के पूर्व सिपह सालार जो इस बार ममता बनर्जी को ही चुनौती दे रहे हैं शुभेंदु अधिकारी, वो आज सुबह सुबह ही नंदीग्राम में वोट डालने के लिए पहुंचे। उन्होंने क्या कहा सुनवाते हैं।
देखिए, जीत मेरा तो नहीं, बीजेपी पार्टी का होगा, विकास का होगा, नरेंद्र मोदी जी का होगा। ये परिवर्तन का लहर पूरा बंगाल में चल रहा है। बंगाल के लोग असली परिवर्तन के लिए और डबल इंजन सरकार के लिए वेट कर रहा है। ममता बनर्जी का गवर्नमेंट बेरोजगारी इतना किया, युवा ने वो पूरा के पूरा इसका इसके खिलाफ वोटिंग कर रहा है। पी एम किसान चालू नहीं किया, किसानों ने पूरा के पूरा जोर लगा दिया और पंचायत में इतना धांधली, अम्फान का रुपया इतना धांधली हुआ, इतना करप्शन। वो जो कैंपेनर है ममता बनर्जी का, जो इलेक्शन एजेंट है, कैंपेनर है, उसका छवि, उसका इलेक्शन चौपट कर दिया। सब लोग एक्टिव है, सेंट्रल फोर्स का हेलीकॉप्टर निगरानी है, ये तो पहली बार हो रहा है। फोर्टीन पावरफुल ड्रोन है, सेवेंटी सिक्स जो बूथ का डिमांड मैं किया था उसको सबके सब एक सेक्शन करके लगा दिया। Q R T sector office में भी पैरामिलिट्री फोर्स है, I G C R P F, D I G C R P F, B S F का आला कमांड, पुलिस का भी बड़ा अधिकारी, सब डेरा डाला हुआ है। ये लोग आए हैं, मैं खुश हूँ। निष्पक्ष और शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव करा दीजिए। मैं कैंपेनिंग, धुआंधार कैंपेन किया। मेरा खिलाफ जो प्रत्याशी है दोनों, वाम मोर्चा का और टी एम सी का, वो भी प्रचार किया। सबका बात सुन लिया जनता, जनता के ऊपर छोड़ देना चाहिए।
जनता को क्या कहेंगे आज?
जनता को घर से निकल कर आइए, खाना थोड़ा लेट में खाइए, पहले वोटिंग कीजिए। नंदीग्राम का वोटिंग का लिए पूरा के पूरा जितना पूरा देश नहीं पूरा वर्ल्ड में जितना भी बंगाली है और इंडियन का जितना भी पॉलिटिशियन है, नंदीग्राम में तुष्टिकरण जीतेगी या विकास जीतेगी, इसके लिए सब लोग इंतजार में है।